खुदीराम बोस का जन्म 3 दिसंबर 1889 को पश्चिम बंगाल के मिदनापुर जिले बहुवैनी नामक गावं में बाबू त्रैलोक्यनाथ बोस के घर हुआ था। इनके माता का नाम लक्ष्मीप्रिया देवी था। खुदीराम बोस के सर से माता पिता का, का साया बहुत जल्दी ही उतर गया, इसीलिए इनका पालन पोषण इनकी बड़ी बहन ने की थी। खुदीराम बोस के अंदर देशभक्ति कूट कूट कर भरा हुआ था। खुदीराम बोस के मन में देश आजाद कराने की ऐसी लगन थी कि उन्होंने नौवीं कक्षा तक पढ़ाई की। इसके बाद इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और स्वदेशी आंदोलन में कूद पड़े। भारत पर अत्याचारी सत्ता चलाने वाले ब्रिटिश को साम्राज्य को ध्वस्त करने का संकल्प लेकर अलौकिक धैर्य का परिचय देते हुए पहला बम फेंका और मात्र 19 वर्ष में हाथ में भगवत गीता लेकर हंसते हंसते फांसी के फंदे पर चढ़कर वीरता और साहस का परिचय देते हुए इतिहास में नाम को दर्ज करवा लिया। खुदीराम बोस रिवॉल्यूशनरी पार्टी में शामिल हुए और लोगों में वंदे मातरम के पर्चे बांटने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया। पुलिस हमेशा इनके पीछे ही पड़ी रहती थी। 28 फरवरी सन 1906 में खुदीराम बोस को पुलिस ने दूसरी बार गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी का कारण यह था कि खुदीराम बोस सोनार बंगला नामक इश्तहार पोस्टर बांटते हुए पकड़े गए थे, पर पुलिस को चकमा देकर भागने में सफल रहे। इस मामले में बोस पर राजद्रोह का आरोप लगाया गया और उन पर अभियोग चलाया गया, लेकिन कोई गवाही न मिलने के कारण खुदीराम को निर्दोष साबित करके छोड़ दिया गया। तीसरी बार 16 मई को पुलिस खुदीराम बोस को फिर से गिरफ्तार किया, परंतु कम आयु होने के कारण उन्हें भी से छोड़ दिया गया। 06 दिसंबर 1907 को खुदीराम बोस नारायणगढ़ रेलवे स्टेशन पर बंगाल के गवर्नर की विशेष ट्रेन पर है हमला कर दिया। 1908 में खुदीराम बोस ने दो अंग्रेज अधिकारियों पर बम से हमला किया, लेकिन संयोग से वो दोनों अधिकारी भी बच गए। 1905 में जब अंग्रेजों ने बंगला विभाजन किया तब लोग ने काफी ज्यादा इसका विरोध किया था। विरोध करने के कारण कलकत्ता के तत्कालीन मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड लोग को क्रूर दंड दिया। किंग्सफोर्ड खासकर क्रांतिकारियों को पकड़ काफी भयानक दंड देता था। अंग्रेजी हुकूमत किंग्सफोर्ड के काम से खुश होकर उसे मुजफ्फरपुर जिले का सत्र न्यायाधीश बना दिया। उस समय देश में जितने भी क्रांतिकारी थे, देश के आजादी के लिए लड़ रहे थे, उन सब ने मिलकर किंग्सफोर्ड को मारने की एक योजना बनाई और इस काम को अंजाम देने के लिए चुना गया खुदीराम बोस और प्रफुल्ल कुमार चाकी को। 30 अप्रैल 1908 बोस और चाकी मुजफ्फरपुर पहुंच गए और किंग्सफोर्ड के बंगले के बाहर खड़े होकर उसका इंतजार करने लगे। इंतजार करते करते अंधेरा हो गया।
उसके बंगले के पास बग्घी खड़ी थी। खुदीराम बोस को शक हुआ कि कहीं इस बग्घी में किंग्सफोर्ड तो नहीं जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे, और उन्होंने बम उस बग्घी पर फेंक दिया। लेकिन उस बग्घी में किंग्सफोर्ड नहीं बल्कि दो यूरोपियन महिला थी जिनकी मौत हो गई। बम फटने के बाद वहां अफरा तफरी का माहौल हो गया। खुदीराम बोस और चाकी वहां से नगे पाव भागे। दोनों भाग भाग कर थक गए। दोनों भूख और प्यास से तड़प रहे थे। बोस और चाकी वैनी रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर एक चाय वाले से पानी मांगी, लेकिन वहां मौजूद पुलिस वालों को उन दोनों पर शक हो गया और बहुत मशक्कत के बाद खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर लिया गया। एक मई को उन्हें स्टेशन से मुजफ्फरपुर लाया गया। उधर प्रफुल्ल चाकी भी भाग भाग कर भूख और प्यास से तड़प रहे थे। एक मई को ही त्रिगुणाचरण नामक ब्रिटिश सरकार में कार्यरत एक व्यक्ति ने उनकी मदद की और रात को ट्रेन में बैठाया। रेल यात्रा करते समय ब्रिटिश पुलिस में कार्यरत एक सब इंस्पेक्टर को उन पर शक हो गया और उसने मुजफ्फरपुर पुलिस को इस बात की जानकारी दे दी। जब चाकी हावड़ा के लिए ट्रेन बदलने के लिए मोकामा घाट स्टेशन पर उतरे तो इनके इंतजार में पहले से ही वहां मुजफ्फरपुर पुलिस मौजूद थी। चाकी ने कहा, अंग्रेजों के हाथों मरने से अच्छा है कि मैं खुद मर जाऊं, और उन्होंने बंदूक निकाली और खुद को गोली मार ली और शहीद हो गए। लेकिन दुर्भाग्य की बात तो ये है कि आज के समय में इनके बारे में कोई नहीं जानता है। खुदीराम बोस को पकड़कर उन पर मुकदमा चलाया गया और फिर फांसी की सजा सुना दी गई। 11 अगस्त 1908 को उनको फांसी पे लटका दिया गया। उस समय उनकी उम्र मात्र 18 साल 8 महीने और 8 दिन था। बोस इतने निडर और साहसी थे कि हाथ में भागवत गीता लेकर फांसी पर चढ़ गए। लेकिन दुर्भाग्य की बात तो यह है कि आज के समय में बहुत ही कम लोग खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी जैसे वीरों को जानते होंगे एवं आज का जनरेशन इनके नाम से तो दूर दूर तक अनभिज्ञ है। लेकिन जब तक knowledge folk है तब तक ऐसे महान शूरवीर योद्धाओं के वीर गाथा को भूलने नहीं देगा।